आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप PM किसान सम्मानी दी की EKYC कैसे करेंगे अपने मुवाइल फोन से और अपने बायो मैट्रिक के दौरा भी आप EKYC PM किसान सम्मानी दी की कैसे करेंगे तो इस complete वीडियो में हम आपको पूरा फुल प्रोसेश दिखाने वाले हैं तो प्लेज आप वीडियो में बने रही है यदि यहाँ आप हमारे चैनल पर नए आये हैं चैनल को बितर सब्सक्राइब ने करें सब्सक्राइब करें यदि आप वीडियो ये फेस्बुक पेज़ पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज़ को फालू करना ना भूलें तो चलिए वीडियो करते हैं यदि आपके अधार कार्ट में मुवाल नंबर लिंक है आपको मुवाल नंबर डाना होगा जो भी अधार कार्ट से लिंक है उसका Get Mowile OTP पर किलिक करेंगे आपके मुवाल नंबर के अधार काट खाट मुवाल नंबर रेइस्टर है उस पर एक OTP आएगा OTP को हैं फील करेंगे और submit वाले option पर click करेंगे फिर get start पर click करेंगे आपके अधार कार्ट ख़त मोई लंबा जो भी रिष्टेट हो उस पर एक OTP आएगा और उसके यहाँ पर भी आप OTP को submit कर देंगे submit for यहाँ पर add करते ही आपके यहाँ पर देखी लिख क्या चुका sensor login पर जैसी click करेंगे तो यहाँ पर start वाला option दिखाए देगा यहाँ पर आप अधार नमबर डालेंगे अधार नमबर डालेंगे search पर click करेंगे उसके यहाँ पर एक mobile number देंगे कोई भी आप एक mobile number यहाँ पर दे सकते हैं यहाँ पर अपना एक mobile number देंगे इसकत get mobile OTP पर click करेंगे आपके mobile number पर एक OTP आएगा उस OTP को submit करेंगे उसके यहाँ पर आपके पास कोई भी एक biometric device होना चाहिए यहाँ पर get start पर click करेंगे biometric device अपने laptop पर लगाएंगे आपकी device activate हो जाएगी light on हो जाएगी उसके जिसके भी आप EKYC करना चाहते है उसका thumb रखकर device पर उसकी EKYC complete कर देंगे I hope आपको यहाँ तक वीडियो काफी पसंद आया होगा इस वीडियो से आपको कितनी knowledge मिली तो please हमें comment box में जरूर comment करके बताएं चैनल पर नए आये हैं चैनल कोई सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब करें